आज हम बनाएँगे Summer's के पाँच ऐसे रिफ्रेशिंग ड्रिंक जिसे पीकर आप एकदम रिफ्रेश फील करेंगे, जो पेट को भी ठंडा रखते हैं, डाइजेशन को इम्प्रूव करते हैं और इनको बनाना भी काफ़ी आसान है। आप एकदम मिनटों में इनको बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज की Summer's की इन रिफ्रेशिंग ड्रिंक की रेसिपी को। तो यहाँ पे आज हम सबसे पहले बनाने वाले हैं चना सत्तू ड्रिंक। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ग्लास में तीन से चार बड़े चम्मच सत्तू पाउडर ऐड कर दिया है। एक छोटा चम्मच रफली चॉप अनियन ऐड करेंगे, आधा नींबू का रस ऐड किया है मैंने, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और थोड़ा सा वाइट सॉल्ट यहाँ पे ऐड करेंगे हम। थोड़ा सा हम यहाँ पे भुने जीरे का पाउडर ऐड करेंगे, थोड़े से मिंट लीफ ऐड किए हैं मैंने। और यहाँ पे हम थोड़ा सा ठंडा पानी ऐड करके इन सारी चीज़ों को हमें यहाँ पे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम ठंडा ठंडा पानी पूरा ग्लास में फिल कर देंगे और एक बार फिर से हम यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हम यहाँ पे ऊपर से आइस क्यूब्स भी इसमें डाल देते हैं और ये हमारा चना सत्तू ड्रिंक बनके तैयार है। काफ़ी फिलिंग होता है ये ड्रिंक, बहुत ही रिफ्रेशिंग भी है, पेट को ठंडा रखता है, डाइजेशन को भी इम्प्रूव करता है और काफ़ी हेल्दी ड्रिंक है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। और आज का दूसरा ड्रिंक है हमारा मसाला सिकंजी। ये भी पेट को ठंडा रखता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और बनाना बहुत आसान है। तो इसके लिए हम सब सिकंजी मसाला बनाएंगे पहले। तो यहाँ पे एक पैन में मैंने दो चम्मच जीरा लिया है, हल्का सा हम यहाँ पे इसको रोस्ट करेंगे और इसी के साथ साथ हम यहाँ पे आधा छोटी चम्मच काली मिर्च, लगभग बीस से पच्चीस दाने काली मिर्च के ऐड कर दिए हैं। और अब हम इनको हल्का सा रोस्ट करने के बाद हमें इनको ग्राइंड करना है। तो एक मिक्सर जार में हम इन दोनों चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पे एक चम्मच सौंफ ऐड करेंगे, आधा छोटी चम्मच जिंजर पाउडर, एक चम्मच काला नमक, दो हरी इलायची मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है। और अब हम यहाँ पे शुगर ऐड करेंगे। तो लगभग एक कप की शुगर करीब मैंने यहाँ पे शुगर ऐड कर दी है, आठ से दस बड़े चम्मच, एक चम्मच ड्राई मिंट लीव ऐड करेंगे। और इन सारी चीज़ों को हमें यहाँ पे अच्छे से ग्राइंड करना है, एक पाउडर बनाना है फाइन हमें। तो ये देखिए हमारा सिकंजी पाउडर बनके तैयार है। आप इसको स्टोर करके रख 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 सकते हैं और जब भी मन करे फटाफट से आप सिकंजी बना के पी सकते हैं। तो चलिए सिकंजी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक ग्लास में मैंने खूब सारी क्रस्ट आइस ऐड करी है, आधा नींबू का जूस इसमें ऐड करेंगे और एक चम्मच भर के सिकंजी मसाला और ऊपर से ठंडा ठंडा पानी या फिर आप सोडा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें यहाँ पे ऊपर से चिया सीड्स ऐड करेंगे और ये हमारी मसाला सिकंजी बन के तैयार है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग ड्रिंक है ये। और अब हम बनाएंगे आज की हमारी तीसरी ड्रिंक जो है कुकम्बर कूलर। काफ़ी कूलिंग ड्रिंक है ये, बहुत ही रिफ्रेशिंग भी है ये पीने में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक मिक्सर जार में मैंने एक कुकम्बर लिया है, इसको रफली स्लाइसेस में चॉप कर लिया है। थोड़े से मिंट लीव ऐड करेंगे, आधा छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटी चम्मच काला नमक और थोड़े से ब्लैक पेपर मैंने यहाँ पे ऐड करे हैं, ब्लैक पेपर का पाउडर, आधा नींबू का रस और दो चम्मच शुगर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें पानी ऐड करके हम यहाँ पे इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं।
और एक बार यहाँ पे देखिए अब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे ताकि कुछ भी अगर अच्छे से नहीं ग्राइंड हुआ हो तो हम यहाँ पे इसलिए इसको स्ट्रेन करेंगे। और अब हम यहाँ पे इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे ठंडा ठंडा। तो आप यहाँ पे सोडा भी ऐड कर सकते हैं। तो अब चलिए इसको सर्व करेंगे। तो एक ग्लास में मैंने यहाँ पे कुकुम्बर स्लाइसेस लगा लिए हैं। खूब सारी क्रस्ट आइस डालेंगे हम इसमें और ठंडा ठंडा अपने कुकुम्बर कूलर हम इस ग्लास में फिल कर देंगे। एक लेमन स्लाइस, थोड़े से मिंट लीव और भुना जीरा से हम इसको गार्निश कर देते हैं। तो ये हमारा एकदम कूलिंग वाला कुकुम्बर कूलर बन के तैयार है। तो अब बनाते हैं हमारी आज की चौथी ड्रिंक जो गर्मियों की जान मसाला छाछ। इसको बनाना बहुत आसान है और ये डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। तो चलिए गर्मियों में हमें इसको ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए अपनी डाइट में। तो मसाला छाछ बनाने के लिए एक मिक्सर जार में एक कप फ्रेश दही, एक कप पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली, थोड़ा सा अदरक और थोड़े से मिंट लीफ ऐड करे हैं और इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये हमारी एकदम मसाला छाछ बनके तैयार है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है पीने में। गर्मियों में हमें इसको ज़रूर पीना चाहिए। थोड़ा सा भुना जीरा और मिंट लीफ से मैंने यहाँ पे इसको गार्निश कर दिया है। और चलिए अब बनाते हैं हमारी आज की पांचवी और लास्ट ड्रिंक जो है केरल की बहुत ही फेमस कुलुकी शरबत। इसको बनाना भी बहुत आसान है, काफ़ी रिफ्रेशिंग ड्रिंक है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बोल में एक चम्मच चिया सीड्स को सोक करने के लिए रख दिया है। तो ये 10 से 15 मिनट में सोक हो जाएंगे। एक ग्रीन चिली को ना हम बीच से यहाँ पे इस तरह से स्लिट करेंगे। तो हमें इसको दो पार्ट में नहीं करना है, बस खाली एक बीच में हमें इसमें स्लिट करना है। तो अब मैंने यहाँ पे एक जार लिया है, दो चम्मच इसमें चिया सीड्स ऐड कर देंगे, एक लेमन स्लाइस ऐड करेंगे और जो ग्रीन चिली हमने स्लिट करी है ना वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। दो चम्मच शुगर हम यहाँ पे ऐड करेंगे, थोड़ा सा काला नमक ऐड किया है और एक लेमन का जूस हम यहाँ पे ऐड करेंगे, थोड़े से मिंट लीफ हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं और एक गिलास ठंडा ठंडा पानी हम इसमें ऐड करेंगे और थोड़े से आइस क्यूब्स भी हम इसमें डाल देते हैं। और अब ढक्कन लगा के ना हमें इसको अच्छे से शेक करना है ताकि जो शुगर हमने इसमें डाली है ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और सारी चीज़ों का फ्लेवर आ जाए। तो एक मिनट के लिए हम यहाँ पे अच्छे से इसको शेक करेंगे। तो इसमें जो चिली ऐड करी है ना इसकी वजह से एक हल्का सा तीखा सा इसका जो फ्लेवर आता है, काफ़ी रिफ्रेशिंग लगता है ये ड्रिंक पीने में। तो ये हमारा कुल्की शरबत बन के तैयार है। तो आपको मेरी आज की ड्रिंक्स की रेसिपी में कौन सी ड्रिंक सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा आज का ये ड्रिंक्स का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।